नमस्कार को कुवित किरन सिंग में आप सभी का स्वागत हैं आज हम बनाते ही मखानी का रायता इसके लिए हमने ले लिया है एक कप मखाना और इसको अब हम रोस्ट करेंगे ऐसे ही ड्राय रोस्ट कर लेंगे इसको हम थोड़ी देते हैं मखानी एकदम क्रिस्प हो गये है अब हम आज को बंद कर देते हैं रायते के लिए हमने 200 ग्राम हलका गाढ़ा दही ले लिया है इसमें डालेंगे आधा चमच चीनी आधा चमच काला नमक इसको मिक्स कर लेंगे इसमें सिंपल नमक डाल सकते हैं या फिर ब्रत में खाना हो तो सेंधा नमक इस्तेमाल करें दही में मखानी डाल देते हैं थोड़ी देर में ये भीग जाएंगे पांच मिनिट के लिए ऐसे ही रख देते हैं इसको ये साफ्ट हो जाएगा तीका स्वाद पसंद हो तो आधी कटी हरी मिर्स डाल देंगे भुना जीरा पाउडर लाल मिर्स पाउडर काला नमक किस्मिस पुदीनी के पत्ते से गार्निश कर देते हैं और फटा पट हमारा मखानी का रायता तैयार हो गया है जो कि बहुत ही पोजिक होता है और कंशियम से परपूर होता है बच्चों तथा बड़ों सभी के लिए बहुत फायदेमंद होता है इसको ब्रेट में भी खा सकते हैं आप भी बनाएए मखानी का रायता और हमारी रेस्पी को लाइक शेयर और सब्सक्राइब अवस्य कीजिए धन्यवाद